नफ्स की टोपी पर अंडे का छिलका रखने से नफ्स की टोपी मोटी होती है। ढीले नफ्स पर केले के पत्ते रखने से नफ्स टाइट हो जाता है। निहार मुंह खट्टी दही खाने से नफ्स देर तक खड़ा रहता है। अजवाइन पानी के साथ पीने से मर्द की टाइमिंग में इजाफा होता है। सियाह अंगूर का जूस पीने से मनी गाढ़ी होना शुरू हो जाती है। दौरान जमा पुदीने की खुशबू सूंघने से मनी देर से निकलती है। गाजर को दूध के साथ खाने से मसाना को ताकत मिलती है। ज़्यादा गर्म दूध पीने से मर्दाना ताकत कम हो जाती है। ठंडा दूध पीने से मर्द के पट्ठों को ताकत मिलती है। ऊँट की चर्बी खाने से जमा की टाइमिंग एक घंटे तक बढ़ जाती है। Long Ma Paani Pee Kar Aurat Kay Pass Jaane से औरत को पूरी खुशी मिलती है। बत्तख का सूप पीकर औरत को जमा करोगी तो औरत की चीखें निकल जाएंगी। औरत के बाएं पांव पर सरसों के तेल से मालिश करके जमा करने से औरत मर्द को जल्दी फारिग नहीं होने देती। दौरान जमा औरत की गर्दन पर दांत गाड़ने से औरत फौरन ही फारिग हो जाती है। औरत अगर बादाम खाए तो औरत की अकल बजाय बढ़ने की कम हो जाती है। मर्द बादाम खाए तो मर्द की अकल कम नहीं, बढ़ने लगती है। जिस औरत की गर्दन मोटी हो वो मर्द को पूरा मज़ा देती है। जिस औरत की गर्दन ऊंट की तरह लंबी हो वो मर्द को ज़्यादा पास नहीं आने देती। जिस औरत का पेट बाहर को निकला हुआ हो उसमें आम औरत से ज़्यादा शहवत भरी होती है। जिस औरत के दाएं पांव पर तिल का निशान हो ऐसी औरत की पहली औलाद बेटा होता है। सियाह रंग वाला कान कटा बकरे के कपूरे सात दिन तक खाने से नफ्स बारह इंच तक लंबा हो जाता है। जिस औरत का दुबर बाहर की जानिब निकला हुआ हो ऐसी औरत को मोटा नफ्स इंतहाई पसंद होता है। कुंवारी लड़की की निस्बत शादीशुदा औरत में शहवत ज़्यादा होती है।